आज का व्यक्ति धन के पीछे इतना पागल हो चुका है, उसे जीवन जीने का होश ही नहीं है। वह प्राथमिकताएँ भूल चुका है। ये ठीक है कि जीवन जीने के लिए पैसा चाहिए, परंतु इतना भी नहीं चाहिए कि परिवार को खो दें, माता पिता को खो दें, पत्नी बच्चों को खो दें, अपने ही घर वालों या मित्रों से शत्रुता उत्पन्न कर लें। यह कोई जीने का ढंग नहीं है। धन का अपना मूल्य है, वह भी कमाए, परंतु उससे अधिक मूल्य चेतन मनुष्य आदि प्राणियों का है। जितना सुख चेतन आत्माओं से मिलता है, उतना धन संपत्ति, स्कूटर, कार, बंगला, मोटर गाड़ी, भोजन आदि जड़ पदार्थों से नहीं मिलता। धन आदि जड़ पदार्थ भी तभी सुख देते हैं जब अपने लोग साथ में हों। चेतन मनुष्य के साथ होते हुए ही आप धन, भोजन आदि जड़ पदार्थों का सुख ले सकते हैं। इसलिए चेतनों का मूल्य धन आदि जड़ पदार्थों से अधिक समझें। चेतन मनुष्य आदि प्राणियों का हृदय जीतें। धन थोड़ा कम भी कमाएँगे तो चल जाएगा, परंतु चेतन मनुष्य आदि आपके साथ अवश्य होने चाहिए, क्योंकि यदि चेतन मनुष्य आदि प्राणी आपके साथ हैं तो वे आपकी पचासों समस्याएँ सुलझा देंगे, सुख दुख में आपका साथ देंगे, तभी आपका जीवन अधिक आनंदमय हो पाएगा। जबकि धन संपत्ति, मोटर गाड़ी, भोजन आदि जड़ पदार्थ आपत्ति आने पर आपका उत्साह नहीं बढ़ा पाएँगे, आपको सांत्वना नहीं दे पाएँगे। जीवन की समाप्ति पर जब आपको शमशान घाट जाना होगा, तब आपके चार करोड़ रुपए आपको शमशान पहुँचाने नहीं आएँगे, बल्कि वे चार लोग पहुंचाएँगे जिनका हृदय आपने अपने उत्तम व्यवहार से जीता होगा। इसलिए धन भी कमाएँ और उससे अधिक प्राथमिकता इस बात को दें कि चार आदमी भी सुख दुख में आपके साथ हों। स्वामी विवेकानंद परिव्राजक, निदेशक, दर्शन योग महाविद्यालय, रोजड़, गुजरात।